Friends, welcome to our new video of Future Retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail के बारे में स्टार्ट करने से पहले कुछ मार्केट का बैकग्राउंड नॉइज जो आप लोगों को दे देता हूं मैं। तो सबसे पहली बात जो है फ्रेंड्स, हम कंटिन्यूसली देख रहे हैं लास्ट बहुत सारे ट्रेडिंग डेज से कि एफ आई आई जो है बहुत एग्रेसिवली उनका जो होल्डिंग्स है वो घटा रहा है और उसी के चलते कहीं ना कहीं मार्केट में जो है थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है और शेयर्स में गिरावट भी देखने को मिल रही है। जल्दी से आते हैं Future Retail पे। Future Retail में हमें बैक टू बैक दो अपर सर्किट देखने को मिले फाइव फाइव परसेंट के। इतनी सारी बड़ी जो गिरावट थी उस गिरावट के बाद दो अपर सर्किट क्यों आए वो हम यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो टेन एक्स से भी ज़्यादा का फॉल हमें Future Retail में देखने को मिला था, लेकिन दो अपर सर्किट हमें इस वीक में पर्टिकुलरली देखने को मिले, पर्टिकुलरली ट्यूसडे एंड टुडे। तो यहाँ पे आप देखिए हमें चार्ट बहुत लंबे समय के बाद ग्रीन देखने को मिल रहा है। क्या उसके पीछे के रीजंस थे वो भी हम जानेंगे। उससे पहले एक अपडेट जो मैंने रिसेंटली शेयर किया था, जहाँ पे एनसीएलटी जो है उन्होंने सॉरी अमेजॉन ने जो है एनसीएलटी को एक प्ली सबमिट किया था, जिसमें वो बोल रहे हैं कि जो इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई है बैंक ऑफ इंडिया से इनिशिएटेड, उसको जो है स्टॉप किया जाए। उन्होंने अपोज किया है उस पर्टिकुलर जो प्रोसीडिंग से इंसॉल्वेंसी की उसको। तो उसके ऊपर कोई अपडेट अभी आना बाकी है, लेकिन इससे कहीं ना कहीं एक सेंटिमेंट बना कि कहीं ना कहीं अमेजॉन जो है चाहता है कि बैंक्रप्सी ना हो फ्यूचर ग्रुप, और उनको ये भी लगता है कि फ्यूचर ग्रुप ये इंटेंशनली जो है कर रहा है रिलायंस को जो है एसेट्स बेचने के लिए। तो ये पहला अपडेट था जो थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी लेके आया Future Retail के लिए। दूसरा update, Amazon sends notice to Future Group to stop transaction with Reliance. तो यहाँ पे ये भी बहुत बड़ा अपडेट है फ्रेंड्स, रिसेंटली अपडेट आया है, यानी आज ही का अपडेट ये। देखिए, Amazon has sent a notice to Future Group promoters asking them to refrain from entering into any kind of transaction with Reliance Industries Group, either directly or indirectly. तो सोर्सेस अवेयर है इस डिसीजन का, और ये जो नोटिस है ये किसी भी ट्रांजैक्शन को जो है अवॉइड करने के लिए है, क्योंकि रिसेंटली जो है जो Future Retail का जो क्रेडिटर्स ग्रुप है उन्होंने जो है रिलायंस की इंडस, रिलायंस इंडस्ट्री की जो डील थी 24,713 करोड़ को उसके अगेंस्ट वोट किया था, तो रिलायंस ने जो है विड्रॉ कर लिया था जो डील उन्होंने किया था। तो जहाँ पे फ्यूचर ग्रुप के जो क्रेडिटर्स है यानी जो बैंक्स उन्होंने लोन दी है उन्होंने ही रिजेक्ट कर दिया, तो अमेजॉन चाहता है कि Future Retail इस तरीके की डील को कुछ भी जो है एग्जीक्यूट ना करे, क्योंकि रिसेंटली ये देखने में आया है, अमेजॉन को ये पता चला है कि फ्यूचर ग्रुप के जो प्रमोटर्स है वो कहीं ना कहीं रिलायंस ने जो डील थी वो रिजेक्ट करने के बाद भी उनको कुछ रिवाइज ऑफर देने की कोशिश कर रहे हैं और उसी की वजह से जो है यहाँ पे अमेज़ॉन जो है अपोज करना चाहता है फ्यूचर ग्रुप को, इसीलिए उन्होंने जो है एक नोटिस भेजा है। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों भी अपडेट कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करते हैं कि अमेज़ॉन नहीं चाहता है Future Retail इंसॉल्वेंसी में जाए या फिर वो रिलायंस को खरीदे। तो डेफिनेटली अमेज़ॉन चाहता है कि Future Retail उनके पैरों पे खड़ा रहे, डीलिस्ट ना हो, वो उनके एसेट्स ना बेचे। लेकिन अभी तक अमेज़ॉन ने ऐसा कुछ क्लियर नहीं किया है कि क्यों ऐसा लगता है उनको और क्या प्लान्स है Future Retail को जो है मार्केट में बनाने के, बना के रखने के लिए। क्या अमेज़ॉन खुद इन्वेस्ट करेगा Future Retail में, तो उसके बारे में भी अभी तक कोई अपडेट नहीं है। यानी इस शेयर के बारे में लास्ट दो साल से ऊपर हो चुके हैं, कुछ भी सर्टेनिटीज अनसर्टेनिटीज कुछ भी क्लियर नहीं होती है। तो इसका मतलब यह है क्या दो अपर सर्किट लग गए, it means ये फिर से जो है उनकी पुरानी प्राइजेस पे बहुत क्विकली चला जाएगा। नहीं फ्रेंड्स, जब तक कोई कॉन्क्रीट अपडेट नहीं आता है कि Future Retail में क्या हो रहा है, तब तक हम कंफर्म नहीं कर सकते कि ये फिर से एटी रुपीज़ क्रॉस करेगा या फिर वन सिक्सटी रुपीज़ क्रॉस करेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें इन पैरेलल चल रही है और हर एक चीज़ का हमें जो है लेटेस्ट अपडेट्स होना चाहिए किसी भी शेयर में जो है बाइंग पोजीशन बनाने से पहले। तो फ्रेंड्स, लेटेस्ट अपडेट्स आपको हमारे चैनल के थ्रू टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं, उसके लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि जब भी मैं लेटेस्ट अपडेट शेयर करूँ Future Retail से रिलेटेड इमीडिएटली वो आपको मिल जाए। तो यही सारी अपडेट्स थी फ्रेंड्स जो मैं शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video.